आपका मेरे यूट्यूब channel में स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में कुछ वैकेंसी की जानकारियाँ लेकर के आए हैं और तो वीडियो पर शुरू से लास्ट तक बन रहिएगा। channel पर पहली बार आए हैं तो channel को subscribe करें, वीडियो को like करें, अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर करें। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, चलिए देख लेते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, स्टाफ नर्स के 3000 से ज़्यादा पदों पर निकली भर्तियाँ, यहाँ जाने डिटेल से 17 जुलाई की अपडेट है। चलिए हम पूरी जानकारी आप लोगों को दे देते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पर, उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन ने stafnurs के 3000 से ज़्यादा पदों पर भर्तियां प्रकाशित की हैं। इनमें 341 पुरुष और दो दो हज़ार छः सौ इकहत्तर महिलाओं के लिए पद हैं। ठीक है, स्टाफ नर्स के इन पदों के लिए आवेदन की प्रक्रिया 16 जुलाई 2021 से शुरू हो चुकी है। नर्सिंग में डिग्री और डिप्लोमा हासिल कर चुके युवा इन पदों के लिए 12 अगस्त तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। स्टाफ नर्स के इन पदों पर उम्मीदवारों का सिलेक्शन यूपीपीएससी द्वारा आयोजित परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। बाकी आप लोग देख सकते हैं कि भर्ती की महत्वपूर्ण तारीखें, ऑनलाइन आवेदन शुरू होने की तारीख जो है 16 जुलाई 2021 है। रजिस्ट्रेशन की अंतिम तारीख 12 अगस्त है। आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तारीख 12 अगस्त। फॉर्म सबमिट करने की अंतिम तारीख चलिए देख लेते हैं हम। फॉर्म जमा करने की अंतिम तारीख जो है 16 अगस्त 2021। तो चलिए शैक्षणिक योग्यता देख लेते हैं। तो शैक्षणिक योग्यता जो होनी चाहिए महिला की, इसमें महिला और पुरुष दोनों कर सकते हैं। ठीक है, तो staff nurse sister grade 2 पुरुष के पदों पर आवेदन करने वाले उम्मीदवार के पास साइंस, साइट्स, इंटरमीडिएट और जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी यानी कि जीएनएम का डिप्लोमा या बीएससी नर्सिंग की डिग्री होनी चाहिए, या staff nurse system grade 2 महिला पदों पर आवेदन करने वाले उम्मीदवारों के पास साइंस, साइट से इंटरमीडिएट और नर्सिंग होम से नर्सिंग में डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए। इसके अलावा सभी पदों पर आवेदन करने वाले उम्मीदवारों का Uttar Pradesh nursing and midwife midwives wives council में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। उम्र सीमा चलिए देखते हैं। तो जो उम्र सीमा है, तो उम्र सीमा की बात करें तो स्टाफ नर्स के लिए आवेदक की उम्र सीमा 21 वर्ष, अधिकतम 40 वर्ष। रिजर्व कैटेगरी को उम्र सीमा में जो छूट मिलती है, अधिक जान और अधिक जानकारी के लिए आपको इस की आधिकारिक नोटिफिकेशन देखना होगा। ठीक है, आवेदन शुल्क चलिए हम देख लेते हैं। ठीक है, चलिए हम आपको दिखा देते हैं। जनरल और ओबीसी और ईडब्ल्यूडी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए एप्लीकेशन फ़ीस एक सौ पच्चीस रुपये, एस सी और एस टी के लिए पैंसठ रुपये, दिव्यांगों के लिए पच्चीस रुपये है। Application fees S B I माप्स या ई चालान मोड के ज़रिए ही जमा कर सकते हैं, ठीक है। और जान लें आवेदन की का तरीका। स्टाफ नर्स के लिए इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की आधिकारिक website U P P S C dot U P dot N I C पर जाना होगा। यहाँ आपको स्टाफ नर्स भर्ती के लिए आवेदन करने का फॉर्म मिल जाएगा। आप ज़रूरी दस्तावेज़ अपलोड करके एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट कर सकते हैं। इस भर्ती का आपको नोटिफिकेशन और डाउनलोड करने का लिंक मिल जाएगा। ये इस तरीके का कुछ और लिंक डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आपको मैंने बता दिया, ये रही इसकी वेबसाइट, आप लिख लीजिए चाहे तो इसे जा कर के सर्च कर सकते हैं, ठीक है। जो लोग चाहें बाकी इसके बारे में आप पता भी कर सकते हैं, और मैंने तो आपको बता ही दिया है। ओके, समझ में आ गया होगा।
जानकारी आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching, thank you.